आज की इस रिपोर्ट में हम आपको महाशिवरात्री के पावन अउसर पर कराते हैं रम रमा वाटरफाल, रम रमा शिव मंदिर के दर्सन और साथ में बताते हैं सर्धालू की आस्था के बारे में किस तरह की आस्था उनकी इस मंदिर से जुड़ी हुई है इस प्राकर्तिक और नैसरगीक संदर्य के बीच वो जब पहुशते है तो उनके मन में किस प्रकार की फिलिंग और आस्था उमरती है ये भी हम जानने का आज की इस रिपोर्ट में प्रियास करेंगे तो आईए चलते हैं सिधा रम रमा महादेव पहाडी की ओर इसको जब प्रिवक हम उसे देखाते हैं रंदी महराज को लेक्याम प्राप्रमा महादेव के फासा आए हैं हमारे छेत्र का वारा सुनी खेलना जीवदान सभा का रम रमा इत्याजी की इस्थल है यहां भगवान महादेव का वास है और पिछले पतीति सालों से हम यहां हर साल सिवरात्री में आते रहे हैं आज भी देख रहे हैं आप इतियासिक माहूल है भगवान भोले का आशीव द रहता है हो country रहे हमारी सबस्थर वाराशिय को मेरी और से माजज सिवरात्री की देशारी सुपकामना है डिरसाइद बताई और हमारे प्रयाश होगा उस से भाकवान भोले करेंगे गणा मंडी गाड मंडला रबरमा मंडी पोचने का आज कोशित कर रहे हैं अपने सुद्धी करन करने पोचने अपने गाड में तो रमरमा महादेव टेंपल में हम थर्ड स्टेज पर पहुच चुक है तीसरे पायदान पर पहुच चुक है और तीसरे पायदान पर यहां पर भगवान भोलेनात यानि की महादेव जी की यहां पर गुफा है और इसी गुफा में भगवान स्यू जी की पिंडी होना बताई जाती है यहां पर शभी प्रकार के लोग अपनी आस्था के चलते हर साल महाशुरात्री और शावन मास में उमरते है और ऐसा माना जाता है कि महादेव टेंपल इसी पहारी की वज़र से जाना जाता है हालांकि यहां पर फ्राकर्तिक नजारे भी जगा जगा देखने मिलते है चुंकि यह वाटरफाल है और इसी वाटरफाल के किनारे में यह पहारी है और किनारे से होकर यह सुरम में वादिया लगी हुई है और इसी सुरम मेवादियों के बीच में वाटरफाल के किनारे एक गुफा है चोटी सी केव सा है और इसी केव के अंदर में भगवान महादेव यानि भगवान भोलेनाजी की पिंडी है एक पिंडी यहाँ पर कुछ समय पहले सधालूओं के द्वारा अपनी आस्था के लिए यहाँ पर रखी गई है और इसी पिंडी के उपर यहाँ पर 24 घंटे वाटर फाल का जो पानी है वो गिरता है इस पानी को लोग अपनी बोतलों में भर कर घर तक ली जाते है इसको इस महादेव टेंपल से प्राचीन काल से जुड़ी हुई बताई जा रही है ऐसा माना जाता है कि संबु शेक नरका जो कि संबु जागरन की रात महाशिवरात्री की रात को कहा जाता है या पंडुम तेवहार कोई तूर गंड़ जीओ इसलिए मनाते है कि उस दिन पाच ख जातना शिद्धी द्वारा पचाकर वे पूरे होश में आ गये थे और इसी वज़े सी से गंड़ जीओ जो होते है आदिवासी समाज के सगाजन होते है गंड़ जीओ जो है वो बहुत खुशी के साथ में इस पर्व को मनाते है इसे संबु नरका पंडूम कहा जाता है क्या होता है कि अठासा वठासे रेड़ा पुजारी से लेकर रेड़ा पुजारी मेरे दादा परदादा दसो पीडियों के पहले रेड़ा पुजारी वगा करता है उनी के वनसा वली के हम मैं लाल सी मर्श को ले हूं जो दस पीड़ी से अभी तक संबु सेख दादा का सेवा करते आ रहा है दढ पीड़ी मेरे आजा बाबा सब बुज neoण भी हूआ हवन फुजान गोंगो हुआ हुआ है अज पहांदी पा कुपार लिंगो हमारा धर्मगुरू है अदिवonne की का उसका पाल की लेके हम यहां ऑल संबु सेख दादस के भेट कराने याए पहांदी पारी कुपार लिंगो जी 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 तो लगातार आप तस्वीरे देख रहे है रमरमा महादेव टेंपल से रमरमा महादेव टेंपल चुंकि वाराशिवनी मुख्याले से 20 किलोमेटर दूर है और बालागाट मुख्याले से लगबख 40 किलोमेटर दूरी पर इस्थित मैकाले रेंज की प्रवस संखला के बीच इ तो है आसानी पूर्वा की इस टेंपल तक इस महादेव टेंपल तक पहुच सकते हैं इसके उपर भी आप देख सकते हैं सद्धालू यहां के नैसरगी का और शुरम में वातावरन का लुत्प उठाने के लिए आनन्द उठाने के लिए चड़ाई करते विए दिखाई दे र है रमरमा वाटरफाल की यह तश्वीरे है और यहां पर लोग बड़ी शंख्या में पहुचे हुए हैं तो कुछ इस तरह की माननेता है इस महादेव टेंपल की प्रती सभी प्रकार की लोग यहां पर पहुचते हैं और महाशुरात्री का पर्व होने के चलते आज सद्धा सद्धालू जो है बारो हो महने हम कह सकते हैं कि यहां पर यहां के नैशरगी का और शुरम में वाता औरन का लुट्व उठाने के लिए पहुचते हैं लेकिन आज महाशुरात्री का पर्व है इसके चलते शद्धालू की भीड़ यहां पर कुछ जादा ही नजर आ रही है और उनकी जो भी मौनो कामना है लोगों की वह उसमें यहां पर आने वाले जो भाक्त हैं स्रद्धालू होएं उनकी मौनो कामना प्रोन होती है झाल प्रोन है